Praise Lord guys, welcome back my YouTube channel. तो गाइस आप सब कैसे हैं? विश्वास करती हूँ प्रभु यीशु मसीह में आप सब बहुत अच्छे हैं और हम सब भी बहुत अच्छे हैं। और गाइस सच में आप बहुत अच्छे हैं, आपके सपोर्ट से मैं सब कर पाती हूँ। आपके सपोर्ट के लिए thank you so much. जो मेरे वीडियो को दूर दूर से देखते हैं उन सबको दिल से thank you. और आप प्लीज़ इसी तरीके से अपना सपोर्ट मेरे साथ बनाए रखें। तो गाइस आज मैं घर के अंदर बना रही हूँ गाजर मूली का अचार। और मैं आपको बताना चाहती हूँ गाइस, पहली बार मैं यह अचार बना रही हूँ। मैंने कभी घर के अंदर अचार नहीं बनाया। जब भी मैंने अचार बनाया होगा तो मैं बाहर से रेडीमेड मसाला लेकर आई हूँ, या मेरी मम्मी वगैरह या फैमिली में किसी ने मुझे अचार डाल कर दे दिया। लेकिन अब मैं पहली बार अचार बना रही हूँ और मैं प्रेयर करती हूँ प्रभु यीशु मसीह से कि वो मेरी हेल्प करें, क्योंकि मेरी सभी चीज़ों में वही मेरे साथ मेरी हेल्प करते हैं। मैं तभी सब कुछ कर पाती हूँ, उनके बिना मैं कुछ नहीं कर पाती। और सारी महिमा प्रभु यीशु मसीह को देती हूँ। तो गाइस यहाँ मैंने गाजर मूली को कट कर लिया है। आप किसी भी शेप में काट कर गाजर मूली को रख सकते हैं जैसा आपको पसंद है। उसके अंदर मैंने पाँच छः हरी मिर्च भी बीच में से कट कर कर डाल ली है और इसको मैंने धोकर सुखा लिया है। तो एक दिन आप इनको अच्छा घर के अंदर नॉर्मल टेम्परेचर पर कपड़े पर रखकर महीन सुखा लीजिए। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, आपने लेना नमक, हींग, सौंफ, सरसों के दाने, हल्दी, खूब सारा आमचूर और लाल मिर्च। और लाल मिर्च में मैंने देगी लाल मिर्च भी मिक्स करी है, बीच में मेथी दाना रखा हुआ है। तो जो मोटे मसाले हैं जैसे कि सरसों के दाने, मेथी दाना और सौंफ, इन सबको मैं क्या है दरदरा सा पाउडर के फॉर्म में तैयार कर लूँगी। बाकी सब तो पाउडर मसाले हैं ही। तो गाइस आइए हम सब इन सभी मसालों को जो मोटे मोटे से दरदरा सा पीस लेंगे। अचार के अंदर दरदरे मसाले ही अच्छे लगते हैं। तो ये मैंने दरदरा सा इसको पीस लिया, ज़्यादा महीन नहीं किया, ज़्यादा पतला नहीं किया है, पाउडर नहीं बनाया है। अब हम इसके अंदर पाउडर वाले मसाले हैं वो भी सब इसके अंदर ऐड कर देंगे। और सारे मसालों को ऐड करने के बाद गाइस हम इसको हाथ से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये लीजिए, मैंने सारे मसाले इसके अंदर ऐड कर लिए। तो गाइस घर की बनी हुई कोई भी चीज़ों में अपनी अक्सर मैं अपनी हर वीडियो के अंदर आपको बताती हूँ कि घर में बनी हुई कोई भी चीज़ और ख़ुद से हम कुछ बनाकर अपनी फैमिली को खिलाते हैं तो ख़ुद को तो खुशी होती है, और जब फैमिली खाकर, फैमिली में से कोई भी खाकर उसे की तारीफ़ करता है तो हमारी खुशी नहीं क्या है दुगनी खुशी, सॉरी सॉरी खुशी हमारी क्या है दुगनी हो जाती है। तो ऐसा मेरे साथ गाइस अक्सर होता है कि मैं जब लगातार बोलती रहती हूँ तो वर्ड्स जो है ना डबल डबल भी हो जाते हैं और <laughs> कई बार तो स्किप हो जाता है क्या बोलना और क्या नहीं बोलना। तो इन सब चीज़ों को आप इग्नोर कीजिएगा। बाकी मैंने इसके अंदर क्या है वो गाजर, मूली और हरी मिर्च पाउडर वाले मसाले के अंदर मिक्स कर दिए हैं।
तो आप इसे हल्के से हाथ से, हाथ भी बिल्कुल साफ़ हो, बर्तन बिल्कुल साफ़ हो और जो आपने मूली वगैरह है धोकर साफ़ किए उसमें भी आप अच्छे से चेक कर लें, वो भी बिल्कुल साफ़ हो। क्योंकि अचार जितना साफ़ सुथरे तरीके से बनेगा उतना ही हमारा अचार ज़्यादा दिन चलेगा। तो अब मैंने इस पाउडर वाले मसाले के अंदर ही अच्छे से मिक्स कर लिया। मैं पाउडर वाला मसाला इसलिए कह रही हूँ क्योंकि वो जो हमारे पाउडर वाले मसाले थे और जो हमने दरदरे पीसे थे उन दोनों को मैंने मिक्स कर लिया, तो उनको ही मैं पाउडर वाला मसाला बोल रही हूँ। तो उन्हीं के अंदर हम अच्छे से इनको अलटते पलटते हुए मिक्स कर लेंगे। गाइस मैं अभी इसको मिक्स ही कर रही हूँ, लेकिन इनके अंदर से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। यहाँ पर क्या हुआ था गाइस कि मैं जब पाउडर वाले मसालों में मिक्स कर रही थी उस टाइम मेरे पास तेल नहीं था, तो मैंने ना जब तेल मिलाना था तो मैं वीडियो बनाना या शूट करना <laughs> भूल गई थी। तो मैंने अभी थोड़ा सा तेल आपको और डाल के दिखाया है कि आपने याद रखना है जब आप मसाले सारे मिक्स कर लेंगे साबुत मसाले पाउडर वाले मसालों के साथ, तब आपने तेल मिक्स कर लेना, फिर उसके बाद गाजर मूली डालनी है। तो सॉरी मेरे मैं वो वीडियो शूट नहीं कर पाई थी, इसलिए मसाले मैंने मिक्स कर लिया, उसके अंदर गाजर मूली भी अच्छे से मिक्स कर ली थी और वो वीडियो मैं आपको दिखा नहीं पाई। तो आपने ऐसे ही करना है कि सभी मसालों में तेल मिक्स करके फिर गाजर मूली को ऐड करना है। अब मैं इसको आपको मिक्स करके दिखा रही हूँ और मैंने थोड़ा सा तेल और डाल लिया है। तो गाइस ये अचार इंस्टेंटली बनकर तैयार होता है और रोटी चावल पूरी के साथ बहुत टेस्टी लगता है। सब्जियां कई बार नहीं भी होती है, बनने में देरी होती है, भूख लग रही है तो आप फटाफट आप इसको आ, रोटी के साथ लगाएं और खाएं, चावलों के साथ खाएं, बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो इसको आप बीच में चेक भी कर लें, अगर आपको लगे कहीं कोई मसाला कम है तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। जैसा कि मुझे लगा कि नमक कम है इसके अंदर, तो मैंने नमक इसके अंदर और ऐड कर लिया है। तो, तो आप एक डब्बा लें, उसे अच्छे से साफ़ करके सुखा लें और कोशिश करें आप एक मर्तबान लें, कांच का कोई बर्तन लें, उसके अंदर डालें। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने प्लास्टिक के डब्बे में ही इसको डाल दिया है। और फिर आपके पास अगर पॉसिबल है कि आप धूप दिखा सकते हैं तो आप धूप दिखा दीजिए। मेरे घर में तो धूप फ़िलहाल नहीं आती, फोर्थ फ्लोर पर आती है और मैं वहाँ जान नहीं गई, अंदर ही मैंने डब्बे को रखा। तो यह अचार इतनी जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। अगर आपके पास पॉसिबल है कि धूप दिखा सकते हैं तो आप ज़रूर से धूप दिखाइएगा। तो गाइस ये अचार हमारा इंस्टेंटली बनता है और बहुत जल्दी बन हम इसको खा सकते हैं। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे ज़रूर से बताएं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक और अचार बनाकर दिखाऊंगी, वो भी क्या है गाइस जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और वो भी मैंने घर के अंदर ही बनाकर तैयार किया है। तो ये मेरा थोड़ा सा अचार थाली में बच गया है और बाकी मैंने डब्बे में भर दिया है। तो मैं गाइस आपको बहुत ही जल्द दोबारा एक नई वीडियो के साथ मिलूंगी। जय मसीह की, God bless you all, bye bye.